निगेटिव लोगों से हमेशा दूर रहना आईए आपका स्वागत करता हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्रेकर मैं मनोविकार सेख्षरोग सम्मोहन तथा व्यस्थन मुझ दग्यूं महाराष्ट में अकुला में पैट्टिज करता हूं हम् कुछ भी संभावणा लेक्रों के पास में जाते हैं कुछ बात करते हैं यह करेंग वो करेंगी अधरी कुछ डायलोग यह लुक्स昨ुनाते रहते कि कंया लेकर जाएंगा यह कर रहा है पैसे के लिए हाला कि पैसा कमा के करेंगा क्या जान दो जितना है उसमें हमने समाधन और शांती रखना चे वगरे वगरे डायलोग करते जाएंगे यह लोग जो बोल रहे हैं उनको बोलना कि भाई ठीक है तूखालिया आदा और खालिया जाने वाला है तो ऐसा कर तुरी प्रापरिटी मेरे नाम पर कर दे उसे यह बोलना है कि वो लोगों को सुनो मत हमको पता है कि हमको एक दिन मिट्टी में जाना है मगर तभी भी उसके पहले कुछ ना कुछ करके जाना है ऐसा बोला जाता है कि हर पतंग को एक दिन कचरे के डिब्बे में जाना पड़ता है मगर उसके पहले आसमान को छुके आना पड़ता है वो पतंग जो है वो आसमान को छुके आती है तो वैसा भी आपको मिट्टी में मिलने का है मगर उसके पहले ऐसा काम करो आसमान को छुके आजाओ इतना सफलता इतनी सफलता हासिल करो कि लोगों ने देखना चाहिए कि वाह क्या काम किया लोगों ने बोलना चाहिए कि वाह तरी जिन्दगी सफल हो गई अपने फील में अपने बिजिनेस में अपने लाइफ में इतना बड़ा काम करो कि लोगों ने दस चनम तक याद रखना चाहिए इतना काम करो कि आपका कोई duplicate लोगों ने करने ही नहीं चाहिए आज भी हमारे खिसे में मात्मा गंदी का फोटो है हर नोट के ओपर मात्मा गंदी का फोटो है और किसका replace नहीं हुआ है लोग मात्मा गंदी जी को duplicate करी नहीं पाए तो इतना काम करो कि लोग 10 जनम तक आपको याद रखे या लोगों को 10 जनम लेने पड़े आपका इतना काम करने के लिए आपको पैसा कमाने का नहीं मैं बोलता हूं पैसा कमा आपको पैसा होना नहीं मैं बोलता तभी पैसा कमा बहुत बड़ा बीजिनेस करो और जितना भी पैसा कमाते हो तो उसको दान कर दो कोई प् पब्लिक के लिए काम करो अवरत के लिए सुसाइटी के लिए काम और यह धिर डिद लीयस ने इतना oyसा कमाया तो म Administration स्टापन करें कि उसको पुरा डूनेशन दे दिए वारंज परफे ने पाइसा कमाया उसने डोनेट कर दिया आजीम प्रेमची ने पाइसा कमाया LadKar आप कितने सफल हो सकते है या आप कितने सफल है उसको महत्व नहीं है कि आप कितने सफल है आप जितने सफल हो सकते थे उतने सफल है कि वो महत्व है आपको एक हजार तक आप जा सकते है और आप सव तक ही गए तो इसका मतलब आप सफल है क्योंकि आप सव तक है बाकि सौ लो हमेशा उसके लिए आगे बढ़ने की कोई उच्छे लेवल जाने की भूख होनी चाहिए भूख इदी रही हंगर रही तो फिर आप आगे जा सकते हैं तो आगे जाने के लिए जो भी कर सकते हैं वो करो क्योंकि जो बड़ा बनता है तो पैसा कमाना बड़ी बात नहीं है जो वहाँ लेवल तक जाने के लिए जो व्यक्ति बनता है जो आदमी बनता है वो महत्वका है वो एक नया आदमी खड़ा हो जाता है वहाँ एक नया आदमी खड़ा होगा एक transformation वहाँ होता है कि वहाँ जाने के बाद में एक अलग व्यक्ति आपको दिखाई देगा तो यह जो निगेटिव वाले लोग जो है जो आपके आजू बाजू में होलसेल में घुम रहे है और ज्यादा तर वही बीस लोग है जिनको आप बार-बार मिलते रहते है वह निगेटिव है उनका मत सुनो उनके तर ख्याल मत दो वो क्या बोलते हैं देखो मत आपका क्या गोल है आपका क्या फोकस है आपने क्या डिसाइड किया होगा है और वो डिसाइड करके उसके उपर टार्गेट करके आप देखो कि आप कितना कर सकते हैं, आप आपके फिल्म हैं, जो भी क्षेत्र में आप काम करते हैं, वो क्षेत्र में आप उचाई पे जाओ, तो निगेटिव लोगों से हमेशा दूर रहो, और अपनी जिन्दगी खुद बनाओ, ये वीडियो आपको अच्छा लगा, तो ज़रूर लोगों को शेयर करो, क्योंकि लोग बाहर दुनिया में पूरे रिजाइंड है, पूरे सिनिकल है, उनको ऐसा लगता है कि कुछ संभो नहीं है, ये नहीं हो सकता, ये तो अशक की प्राइज, पॉसिबल इन ऐसा लोगों को लगता है, तो उनको डिफिनेटल ये विडियो से कुछ ना कुछ मोटिवेशन मिलेगा, हमारा मकसद है कि वह एक पाउरफुल इंडिया बनाने का, उसमें हर व्यक्तिती पाउरफुली जी सकता है, पाउरफुली जीएंगा, तो सचमुच एक बड़ा भारत का निर्मान हम करेंगे, अच्छा लागा तो झाल झाल